आज की इस वीडियो में ten plus important antibiotic tablet के बारे में डिस्कस करने वाले हैं, जो हर एक मेडिकल स्टूडेंट को पता होना चाहिए। तो बहुत बहुत स्वागत करते हैं आपका आपके अपने YouTube channel the Indian pharmacy में। चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले जानते हैं सबसे first antibiotic penicillin G. Penicillin G का उपयोग जीवाणु जो होते हैं बैक्टीरिया, उसकी संक्रमण जो होते हैं, संक्रमण की ग्रोथ को रोकने के लिए, यौन संचारित रोग मीन्स की जो सेक्सुअल रोग होते हैं उसको रोकने के लिए, रूमेटिड बुखार, ये दो वर्ष से पंद्रह वर्ष के बच्चों के में होता है अधिकांश, उसको रोकने के लिए इसका उपयोग किया जाता है। इसके कुछ साइड इफेक्ट देखने को मिलते हैं, जैसे कि रैशेस, उल्टी, एलर्जी की प्रतिक्रिया बॉडी में देखने को मिलती है। इसके बाद आपका मन नहीं लगेगा, उबकाई टाइप का लगेगा, इसके बाद दस्त की प्रॉब्लम होगी, तो आप अपने डॉक्टर से ज़रूर सलाह लें। नेक्स्ट है एजिथ्रोमाइसिन 500। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट मेडिसिन है। इसका उपयोग ब्रोंकाइटिस, कान, गला, फेफड़े के संक्रमण, इसके बाद सेक्सुअल जो ट्रांसमिटेड डिजीज़ होती है उसके इलाज के लिए एजिथ्रोमाइसिन जो टैबलेट है उसका उपयोग किया जाता है। इसके साइड इफ़ेक्ट की बात करते हैं तो इसके साइड इफ़ेक्ट कुछ कॉमन है, जैसे दस्त, उबकाई, जैसे मन नहीं लगना, पेट में दर्द होता है, इसके बाद और कुछ एलर्जी टाइप रिएक्शन होता है। डॉक्सीसाइक्लिन, डॉक्सीसाइक्लिन का उपयोग मूत्र पथ के संक्रमण मीन्स की यूरिनरी ट्रैक के संक्रमण, आंतों के संक्रमण, श्वसन संक्रमण, आंखों के संक्रमण, जीवाणु संक्रमण और मुहासे के इलाज के लिए डॉक्सीसाइक्लिन एंटीबायोटिक का यूज़ किया जाता है। इसके साइड इफेक्ट उल्टी, लाल चकत्ते होना, थकान, सिर दर्द, मुंह सूखना, खांसी, ये सब इसके साइड इफेक्ट होते हैं। नेक्स्ट बात करते हैं एमोक्सिसिलिन। ये एमोक्सिसिलिन टैबलेट जो होता है इसका बैक्टीरियल संक्रमण, गले में इन्फेक्शन जो होता है, ऊपरी श्वसन तंत्र संक्रमण जो इन्फेक्शन होता है उसके इलाज के लिए इसका उपयोग किया जाता है। इसके साइड इफेक्ट की बात करें तो दस्त में, इसके बाद एरिथीमा मतलब चमड़ी पे जो लाल लाल दाने होते हैं, ऐंठन, उल्टी और मतली, ये सब इसके कॉमन एजिथ्रोमाइसिन के साइड इफेक्ट हैं। ऑफ्लॉक्सासिन, ऑफ्लॉक्सासिन का उपयोग त्वचा, नरम ऊतक, मूत्रमार्ग, टॉन्सिल, साइनस, नाक, गला, श्वास नली, फेफड़े और महिलाओं के जननांग में जो संक्रमण होते हैं उसके इलाज के लिए इसका उपयोग किया जाता है। इसके कुछ साइड इफेक्ट भी हैं, जैसे कि उबकाई, सिर दर्द, चक्कर आना, उल्टी, पेट में दर्द होना या फिर दस्त की प्रॉब्लम होना, इसके ऑफ्लॉक्सासिन के कुछ साइड इफेक्ट हैं। नेक्स्ट बात करते हैं रिफैक्सीमाइन टैबलेट के बारे में। ये क्या करता है कि ये डायरिया जो दस्त लगने की प्रॉब्लम होती है, दो साल से अधिक उम्र में संक्रमित जो होता है वो संक्रमित इलाज के लिए इसका उपयोग किया जाता है। इसके कुछ साइड इफेक्ट हैं, सिर दर्द, बुखार, चक्कर आना, मन न लगना, ठंड लगना, ये सब कुछ इसके साइड इफेक्ट हैं। नेक्स्ट बात करते हैं सेफोडॉक्सिम, इसका उपयोग मूत्रमार्ग, त्वचा, नरम ऊतक, कान, हड्डी, खून और फेफड़े, महिलाओं में जननांग में बैक्टीरियल इन्फेक्शन जो होते हैं उसके इलाज के लिए इसका उपयोग किया जाता है। इसके साइड इफेक्ट उबकाई, दस्त, उल्टी, रसेस, इसके कुछ साइड इफेक्ट हैं। अगर आपको और साइड इफेक्ट देखने को मिलते हैं तो आप अपने डॉक्टर से सलाह जरूर लें। इसके बाद बात करते हैं सेफुरॉक्सिम टैबलेट का। इसका उपयोग जो बैक्टीरियल इन्फेक्शन होते हैं, इसके बाद मूत्रमार्ग, त्वचा, नरम ऊतक और बैक्टीरियल संक्रमण होते हैं उसके इलाज के लिए इसका उपयोग किया जाता है। इसके कुछ साइड इफेक्ट हैं जैसे उल्टी, चकत्ते, एलर्जी, लीवर एंजाइम बढ़ जाना, मन न लगना, इंजेक्शन वाली जो जगह है वहाँ रिएक्शन हो जाता है और दस्त की प्रॉब्लम होती है। नेक्स्ट बात करते हैं levofloxacin. ये काफ़ी इंपॉर्टेंट मेडिसिन है। इसका उपयोग त्वचा, नरम ऊतक, मूत्रमार्ग, टेंसिल, साइनस, नाक, गला, श्वास नली, फेफड़े, महिलाओं में जननांग में जो इन्फेक्शन होते हैं उसके इलाज के लिए इसका उपयोग किया जाता है। इसके कुछ साइड इफेक्ट होते हैं जैसे सिर दर्द, उबकाई, कब्ज आना, दस्त, चक्कर आना।